Shreephal news परिवार की प्रस्तुति। Shreephal news.
राजीव जैन होंगे अगले आई.बी प्रमुख। अनिल धस्माना पर रॉ के नेतृत्व की जिम्मेदारी। राष्ट्रपति के पुलिस पदक से सम्मानित एक सौ अंठानवे बैच के आईपीएस अधिकारी श्री राजीव जैन को गुप्तचर ब्यूरो का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। वहीं बाह्य गुप्तचर एजेंसी रॉ के नेतृत्व की जिम्मेदारी श्री अनिल धस्माना को दी गई है। दोनों अधिकारियों का कार्यकाल दो वर्ष का होगा। जैन समाज में इस खबर से हर्ष व्याप्त है। जैन वर्तमान में गुप्तचर ब्यूरो में विशेष निदेशक के तौर पर कार्यरत हैं। वह एक जनवरी को नया पदभार संभालेंगे। जैन दिनेश्वर शर्मा का स्थान लेंगे, जिनका दो वर्ष का कार्यकाल 31 दिसंबर को समाप्त हो रहा है। झारखंड कैडर के अधिकारी जैन ने गुप्तचर ब्यूरो के विभिन्न विभागों में काम किया है, जिसमें संवेदनशील कश्मीर डेस्क भी शामिल है। वह पूर्ववर्ती राजग सरकार के कश्मीर पर वार्ताकार के सी पंत के सलाहकार भी रहे, जब शब्बीर शाह जैसे अलगाववादी नेताओं से बातचीत हुई थी। वहीं धस्माना उन्नीस सौ इक्यासी बैच के मध्य प्रदेश कैडर के अधिकारी हैं। वह वर्तमान रॉ प्रमुख राजेंद्र खन्ना की जगह लेंगे। बता दें कि आईबी देश की आंतरिक सुरक्षा पर खुफिया जानकारी एकत्र करता है, वहीं रॉ दूसरे देशों से खुफिया जानकारी जुटाती है। रॉ की स्थापना से पहले इसका काम आईबी के हवाले ही था। रॉ की स्थापना से पहले इसका काम आईबी के हवाले ही था। 1961 में चीन और 1965 पाकिस्तान से जंग के बाद 1968 में रॉ का गठन हुआ। जैन समाज के लिए यह गर्व का समय है जब समाज के लोग इतने महत्वपूर्ण पदों पर आसीन हो देश सेवा का फर्ज पूर्ण कर रहे हैं। Shreephal news की प्रस्तुति, साभार अमर उजाला।